प्रिय दर्शकों, हमारी संस्था Jyotish Chakshu Sadhna Kendra विगत 20 वर्षों से मानव जीवन पर पड़ने वाली शुभ अशुभ घटनाओं का अवलोकन कर रही थी तथा साथ ही साथ त्रिताप से पीड़ित जनता के कष्टों का भी आकलन कर रही थी। इन परिस्थितियों में अब यह संस्था मनुष्य जीवन के समस्त ताप संताप को समाप्त करने की दिशा में प्रयास कर रही है। उसी उपक्रम में यह कार्यक्रम आयोजित किया जा रहा है।
अर्वाची सुभगे भवसीते बंदा महे त्वां यथा नः शुभगाससि यथा नः सुफलाससि।
नमस्कार दर्शकों, Jyotish Chakshu Sadhna Kendra के विशेष कार्यक्रम में आप सभी दर्शकों का मैं तहे दिल से स्वागत करती हूं। मैं हूं आपके साथ शैलजा त्यागी। दर्शकों, जब आप इस कार्यक्रम से जुड़ते हैं, जब आप हमारे संस्थान से जुड़ते हैं, जब आप हमारे संस्थान के माध्यम से कोई भी प्रशिक्षण लेते हैं, तो ना सिर्फ आपका जीवन बदलता है, आप लोगों के जीवन से दुख दूर हो जाते हैं। तो जुड़िए दर्शकों इस कार्यक्रम में, क्योंकि इस कार्यक्रम से जुड़ के आप लोग ज्ञान ही ज्ञान प्राप्त करते हैं और वही बातें आप लोगों को इस कार्यक्रम के माध्यम से बताई जाती हैं जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। और दर्शकों, आप लोगों के लिए आज स्टूडियो में हमारे बेहद खास मेहमान मौजूद हैं, जिनका हमेशा ही मैं यहाँ पे जिक्र करती हूँ, Jyotish Chakshu Sadhna Kendra के संस्थापक आचार्य अरविंद जी। आइए मिलकर उनका स्वागत करते हैं। स्वागत है आचार्य जी।
नमस्कार नमस्कार।
आचार्य जी, जैसे कि हमें पता है कि Jyotish Chakshu Sadhna Kendra में बहुत प्रकार के प्रशिक्षण दिए जाते हैं, बहुत प्रकार से लोगों की समस्याओं का समाधान किया जाता है। तो उन सभी प्रशिक्षणों में से मैं सबसे पहले आपसे जानना चाहूँगी ज्योतिष के बारे में। क्या वाकई में ज्योतिषी में इतनी शक्ति है कि वो हमारी हर एक समस्या का समाधान चुटकी भर में कर सकते हैं?
जी, बहुत अच्छा प्रश्न पूछा आपने। दुर्गे स्मृता हरितभीतमुशेषजन्तो स्वस्ते स्मृता मतिमतिं शुभं ददासि दारिद्र्य दुख भय हारणिका त्वदन्या सर्वो प्रकार करणार सदार्ध आर्ध चित्त। हे देवी, तू हमेशा हमारे लिए आर्ध चित्त बनी रहे। शैलजा जी, आपने मेरे से प्रश्न पूछा कि क्या ज्योतिष हमारे जीवन के हर पहलू को क्या बदल सकता है और हर पहलू को क्या ग्रह ही प्रभावित करते हैं।
जी।
जी हाँ, हमारे जीवन के हर पहलू को अपरोक्ष परोक्ष रूप में ये ग्रह ही प्रभावित करते हैं। जब हमारा जन्म हुआ था, जब हम इस आभा मंडल में हमारा प्रवेश हुआ था और जिन जिन घटकों के साथ हमारी क्रियाएँ बनी थी, उन उन घटकों के हिसाब से हमारा जीवन का निर्माण हुआ है और हमारे जीवन में उन घटकों का, उन घटन जैसी घटनाएं उन घटकों में घटती हैं वैसी घटनाएं हमारे जीवन में भी घटने लग जाती हैं। अक्सर सुनने में और देखने में भी समाज में अक्सर ये आता है कि हर 12 साल में जीवन में परिवर्तन आता है और वो जीवन में परिवर्तन हर 12 साल में सूर्य पे एक विस्फोट होता है। जैसे ही सूर्य पे विस्फोट होता है, मुख्यतः सूर्य ही ग्रहों का राजा माना गया है और वहीं से इस पृथ्वी का प्रारंभ हुआ है, क्योंकि प्राण ऊर्जा के मुख्य स्रोत सूर्य ही हैं। जितने भी ग्रह हैं उन सब ग्रहों को प्राण ऊर्जा सूर्य से मिलती है। तो ज्योतिष का प्रारंभ सूर्य देवता से होता है कि सूर्य के हम अक्सर जब भी किसी जातक की गणना करते हैं कि इस जातक के जीवन में कैसी कौन सी घटनाएं कब कब कैसी घटेंगी, तो हम उसके सूर्य की उस दिन का, जिस दिन इस जातक ने जन्म लिया था उस दिन सूर्य किस स्थिति में था और सूर्य किस समय उदय हुआ, और उसी समय से हम अपना ज्योतिष प्रारंभ कर लेते हैं। तो शैलजा जी, जीवन के हर पहलू को ज्योतिष के द्वारा जाना भी जा सकता है और ज्योतिष के द्वारा बदला भी जा सकता है, क्योंकि ज्योतिष दृष्टि है कि जब हमें किसी भी बीमारी का पता लग जाए तो उस बीमारी का उपाय हमें मिल ही जाता है, क्योंकि बीमारी पता लग गई है कि ये बीमारी कैसे हुई और ये किस किस तरीके से ये अपना काम कर रही है।
जी। जी। जी।
तो ज्योतिष हमेशा देखने का कार्य करती है। जब वो क्लियर देख लिया जाता है तो उसके बाद कर्मकांड, मंत्र और ध्यान इत्यादि अनेक पद्धतियां हैं कि जो इस विषय को किस तरीके से हम, क्योंकि हर व्यक्ति की प्रवृत्ति के अकॉर्डिंग उसकी उपासना कि ऐसा नहीं है कि हर व्यक्ति चावल ही दान करे, हर व्यक्ति ऐसा नहीं पैसा ही दान करे, हर व्यक्ति ये भी नहीं कि योगी करे, हर व्यक्ति यही नहीं कि वो अंगूठियां ही पहनते रहे, नहीं, ऐसा कुछ भी नहीं होता है, क्योंकि हर व्यक्ति की मानसिकता अलग है और जिस तरीके की जिस व्यक्ति की मानसिकता उसका सही सही सटीक उपाय पकड़ना होता।
बिल्कुल। हम्म, हम्म। जी, जी। जी। बिल्कुल। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। बिल्कुल।
कई बार तो केवल व्यक्ति को केवल छूना होता है, मीन्स कि उसे केवल बताना होता है कि तेरे ग्रह ऐसे हैं और तुझे ऐसा रहना है, और उसके बाद उसके जीवन में ऑटोमेटिक परिवर्तन होने स्टार्ट हो जाते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी, बिल्कुल।
तो हमारा हमेशा कोशिश ये रही है कि लोगों को अंधविश्वास की तरफ न धकेल के उनको सही सही यदि ये ज्योतिष, मैं 20 साल से इसी विषय में कि ये पहले तो हमने ज्योतिष का मैंने ये विषय देखा, ये ज्योतिष है क्या, ये रियल में ये फैक्ट है भी या नहीं भी है।
हम्म, हम्म, हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
एक सब्जेक्ट था मेरे पास क्लास में ज्योतिष का, तो हमारे पास मूर्त चिंतामणि, क्योंकि हमने पढ़ाई इसमें ग्रेजुएशन तक पढ़ाई इसमें की, तो पहले पढ़ाते थे टीचर, तो मेरा हमेशा हमेशा हर पहले मैं साइंस का स्टूडेंट था, तो मेरा हमेशा सब्जेक्ट में रुचि रहती कि ये सब्जेक्ट कितना गहराई तक काम कर रहा है, मैं हमेशा सब्जेक्ट की गहराई देखता हूँ।
हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म। जी। हम्म, हम्म। हम्म।
तो ज्योतिष एक ऐसा है कि जो हमारे जीवन से इमीडिएटली प्रभावित कर रहा था। देखो कि ये कैसे प्रभाव कर रहा है, इससे हम कैसे भविष्य बता रहे हैं किसी, तो मैं इस विषय को ढूंढता रहा।
बिल्कुल।
तो जब ढूंढने की कोशिश की तो मैंने अनेकों पत्रियां देखी। मैं अपनी मत, जब मैं पढ़ाई कर रहा था उसी जीवन से मैं लोगों की पत्रियां देखना स्टार्ट कर लिया था, और बाय डिफ़ॉल्ट कह सकते हैं या बाय अनुवांशिकी कह सकते हैं कि मेरे कुल में मेरी परंपरा भी कहीं ना कहीं ज्योतिषियों से, मेरे दादा भी ज्योतिषी थे, उससे पहले मीन्स कि एक बाई बर्थ ही एक हेरिडिटी हमारे चल रही थी, तो रुचि अ, हमारी किसी न किसी तरीके से उस विषय में रुचि आ गई।
हम्म, हम्म। हम्म। जी जी जी।
वो सब्जेक्ट मेरे ब्रेन में कूद पड़ा कि ये ये सब्जेक्ट है क्या।
बढ़ती जा रही, जी। बिल्कुल।
जब मैंने उस सब्जेक्ट को देखना स्टार्ट किया तो पता लगा कि ज्योतिष तो बड़ा गहरा सब्जेक्ट है।
हम्म। जी।
उसके बाद जब ज्योतिष का पता लगा तो फिर हमने कहा यार ये जो कर्म कांड हम बहुत बड़े जोर जोर से मंत्रों को चिल्लाते हैं, ओम स्वस्ति ना इंद्रो, और पानी चढ़ाते हैं, दूध चढ़ाते हैं, दही चढ़ाते हैं, खाम खाम साठ रुपए की एक शीशी शहद की आती, हम उसे एक पत्थर पे चढ़ा रहे हैं, ये हो क्या रहा, ये रियल में कोई फैक्ट कोई काम कर रहा है नहीं कर रहा, या ये क्या है, ये कैसे काम कर रहा, या हम ल, ल, कई घंटों तक बैठ के मालाएं जप रहे हैं ओम नमः शिवाय, ये क्या हो रहा है, ये ओम नमः शिवाय करते करते होगा क्या, कौन सुन रहा है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म हम्म हम्म।
तो इन सब विषयों को पहले मैंने खुद बड़ी गहराई से हर विषय पे, तो जब हम इस विषयों पे रहते तो हम आ, समाज से एकदम कट जाते हैं, दुनिया से, दुनिया आ, आ, बोलने लग जाती कि जी आ, आचार्य जी तो अब ऊपर के हो गए हैं, लेकिन हम समाज के कल्याण के लिए ठीक है, हम कुछ देर के लिए ऊपर के जरूर हो गए, हम जीवन के मुख्य पहलू से कुछ देर के लिए कट जाते हैं, हमारी हमारी सोच, हमारी थॉट्स, हमारे विचार, हमारी देखने की बोलने की सब शैलियाँ आम लोगों से कट कट जाती कई बार।
जी। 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 हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म
तो लेकिन ये कटना, इसको तंत्र विज्ञान भी कहा गया है रियल में कि, और ये ये प्रकृति, जो ये प्रकृति है कि हमने कहीं पे यदि एक शहद की बूंद गिराई तो वहां पर चींटियों को हमें निमंत्रण पत्र नहीं देना पड़ता है, चींटियां खुद आ जाती हैं।
हम्म। हम्म। हम्म हम्म। जी। बिल्कुल।
तो ये प्रकृति देखती कि इस व्यक्ति के अंदर कौन सा केमिकल है और वो ऑटोमेटिकली उसको बिल्डअप करने लग जाती हैं।
हम्म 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 हम्म।
तो फिर अ, मैं इसी सब्जेक्ट पे चलता रहा। फिर मैं मंत्र विज्ञान में गया, मंत्र विज्ञान को फिर बड़ी गहराई से देखा, ये मंत्र कैसे काम है, इसको बार बार रटने से होता क्या, ये कैसे काम करता।
ठीक है। ठीक है।
फिर हमने मंत्र के बाद हम तंत्र शास्त्र में गए, तो तंत्र शास्त्र की जिज्ञासा तो मुझे केवल एक दिन एक छिपकली से आई कि मैं बैठे बैठे अप, अपने कमरे में बैठ रखा था, तो एक छिपकली दीवार से नीचे उतरी और वो एकाग्र होके एक जगह पे टिक गई।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं, मेरी बड़ी आदत है, मैं बड़ी गौर से देखता रहता हूँ चीज़ों को, तो मैं देखता रहा।
हम्म।
तो एक आ, आ, वो आई, आ, मक्खी आई, तो मक्खी उस छिपकली के मुंह के आगे पीछे चक्कर मारने लगी, बड़ी दूर तक अंदर कमरे में गई, फिर आई उसके मुंह पे ऐसे चिपकी और फिर उड़ गई इधर उधर।
हम्म। हम्म हम्म। हम्म।
मैंने कहा ये मक्खी, ये छिपकली तो खा जाएगी, मक्खी को मालूम है ये खा जाएगी, लेकिन ये मक्खी बार बार इस छिपकली के मुंह में क्यों आ रही है।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो यहाँ से मुझे तंत्र विज्ञान का लास्ट में 10 मिनट के बाद वो छिपकली उस मक्खी को खा गई, जबकि उस मक्खी के पास बहुत सारा आभा मतलब कि उड़ने के लिए पूरा कमरा था बाहर अंदर, लेकिन वो छिपकली कहीं नहीं जा रही थी, वो स्थिर हो गई थी।
बिल्कुल। हम्म।
वो स्थिर होके केवल एकाग्रता बन गई थी और आ, मक्खी पंद्रह मिनट बाद उस छिपकली के मुंह में जाके खा के निकल पड़ी। मेरे को एकाएक मेरे दिमाग में एक बिजली करंट दौड़ा कि ये हुआ क्या और ये ऐसे कैसे हुआ।
हम्म।
फिर मैं इस विषय पे चला, तो फिर बाद में चला कि ये एक प्रकृति का एक नियम है, जीव जीवो जीवनस्य, जीव जीव का जीवन है, और ये सिद्धांत कैसे काम करता, फिर इस सिद्धांत पे हम चल पड़े।
हम्म। जी। जी। जी।
तो इस सिद्धांत पे चलने के बाद पता लगा कि ये एक तंत्र शास्त्र है।
बिल्कुल। हम्म, हम्म।
फिर हमारा देवी कारण तंत्र है देवी का, फिर उसके बाद फिर उसमें प्रवेश, क्योंकि ये प्रकृति खुद ब खुद अपना प्रवेश करवाती है, यहाँ इच्छा केवल करनी पड़ती है और आपके गुरु आपको मिलते हैं।
हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। हम्म। हम्म।
तो फिर हमने इस सब्जेक्ट को बड़ी गहराई तक नापा इसको, और अब आ, ऐसा समय आया कि हाँ समाज को अब दे देना चाहिए विषय को, और हम देने के मूड से आ रखे हैं।
जी, जी, जी। हम्म।
यदि आपके tv चैनल पे भी आ रहे हैं बड़े प्रयासों के बाद, तो ठीक है, उद्देश्य केवल इतना ही है कि अर्थ अर्थ कमाना उद्देश्य नहीं है, समाज को एक सही गति और सही राय देना हमारा पहला उद्देश्य है, और निस्वार्थ में स्वार्थ हमेशा सिद्ध होता है, और ये आप और हम अच्छी तरह जानते हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। बिल्कुल आचार्य जी, आपकी 20 वर्षों की मेहनत हम भी देख पा रहे हैं, क्योंकि जो ज्ञान आपने प्राप्त किया है वो आप चाहते हैं कि वो संसार तक भी जाए, लोग समझें कि ज्ञान होना बहुत ज़रूरी है, अपनी समस्याओं का समाधान होना दर्शकों बहुत ज़रूरी है।
जी। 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 जी, बिल्कुल।
तो जुड़िए इस कार्यक्रम से, फ़ोन उठाइए, नंबर्स पे कॉल कीजिए, क्योंकि सीधा आप लोगों की आचार्य अरविंद जी से बात होगी, उचित समाधान आप लोगों को दर्शकों बताया जाएगा, अपने जीवन का मूल्य आप लोग समझ पाएंगे। बहुत सारी बातें, बहुत सारे ज्ञान और भी आप लोगों को यहाँ पे दिया जाएगा, लेकिन वक्त हो चला एक छोटे से ब्रेक का। प्रिय दर्शकों, अनादिकाल से मानव आदि दैविक इत्यादि त्रितापों से संतप्त होता रहा है। हमारे देश के महामनीषियों ने इस समस्या के समाधान हेतु अनेकों मार्गों का विशाद उपदेश दिया है। विगत 20 वर्षों से उक्त सभी मार्गों का अनुसंधान करके श्री विद्या के महान उपासक Jyotish Chakshu Sadhna केंद्र के संस्थापक आचार्य श्री अरविंद जी ने सरलतम पद्धति का अन्वेषण किया है, जिसे समागम के माध्यम से जन जन तक पहुंचाना इनका लोकोपकारक लक्ष्य है। इस समागम में 10 साल से ऊपर की आयु के सभी व्यक्तियों का प्रवेश हो सकेगा। सर्वप्रथम जिज्ञासु जातक जातिकाओं को आचार्य श्री के द्वारा दीक्षा दी जाएगी, पश्चात अग्रिम कार्यक्रम संपन्न होगा। अगर आप समागम का हिस्सा बनना चाहते हैं तो आप हमसे संपर्क कर सकते हैं। ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी दर्शकों का मैं तहे दिल से स्वागत करती हूं हमारे बेहद खास कार्यक्रम Jyotish Chakshu Sadhna केंद्र में। मैं हूं आपके साथ जैसा कि शैलजा त्यागी, और हमारे साथ हमारे बेहद खास मेहमान भी मौजूद हैं।
संस्थापक Jyotish Chakshu Sadhna केंद्र के आचार्य अरविंद जी, जो लगातार आप लोगों को ऐसी बातें बता रही हैं दर्शकों जो कहीं और सुनने को आपको नहीं मिलेंगी। और जब आप लोग इन बातों को समझ जाएंगे तो आप ये भी समझ जाएंगे कि आपका जीवन कितना बेहतर हो सकता है, कितने रास्ते आप लोगों के लिए खुल सकते हैं। तो जुड़िए हमारे कार्यक्रम से, हमारी संस्थान से। फोन उठाइए, नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके सामने लगातार दिखाए जा रही हैं। कार्यक्रम में कॉल नहीं लग पाता तो आप लोग संस्थान में कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। चलिए आगे बात कर लेते हैं आचार्य जी से। आचार्य जी, जब बात आती है ज्योतिषी की, जब बात आती है जन्मपत्रिका की, तो ग्रह जो होते हैं वो अपनी चाल चलते ही रहते हैं, उनका चक्कर चलता ही रहता है, वो कभी रुक नहीं सकता है। व्यक्ति जब अपनी जन्म पत्रिका दिखाता है तो उसको कहा जाता है कि आपका ये वाला ग्रह बहुत ज़्यादा दोषी है या वो ग्रह बहुत ज़्यादा दोषी है या फिर आपके कुंडली में कोई दोष लग गया है, तो वो डर जाता है। उसको लगता है कि इस ग्रह का कोई भी इलाज नहीं हो सकता, कोई भी अब समाधान नहीं हो सकता है। तो क्या हम ये मान लें कि उन ग्रहों से हमारा जीवन तो प्रभावित होता ही होता है, लेकिन क्या हम उस ग्रह को बलवान बना सकते हैं जो ग्रह हमारी समस्याओं का कारण हो रहा है?
जी, आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है। सब में बड़ी बात दर्शकों केवल समझना होता है। मीन्स कि किसी भी सब्जेक्ट को जब तुम समझ जाते हो तो समझने के बाद तुम्हें उस सब्जेक्ट को या अपने जीवन की गति को बदलने में कोई समय नहीं लगता है। और ये ग्रह तुम्हें, जैसे मैं अभी थोड़ी देर पहले कह रहा था कि जी एक छिपकली इंत, केवल इंतज़ार, वो वो एक स्थिर मूड में आ गई थी। मीन्स कि वो एक आ, उस आ, एक तरीके से वो स्थिर हो गई थी और उसने स्थिर बल में एक चर बल को खा गई थी। तो ये कौन करवा रहा था कि उस वो छिपकली एक ग्रह था और वो जो उड़ने वाली मकड़ी थी वो भी एक ग्रह था। एक में ग्रहों की प्रबलता चंद्रमा की हो गई थी और एक में स्थिर सूर्य की स्थिरता आ गई थी। तो जब सूर्य की स्थिरता आ गई है तो चर राशि को खाया जा सकता है। तो हमारे वर्ष कुंडली, जन्म कुंडली में कोई भी ग्रह यदि नीच का हो या अस्त हो या उच्च का हो या नीच का हो, तो ये हमेशा हमें एक संकेत देता है कि इस व्यक्ति की जन्म कुंडली, इस व्यक्ति का विचारधारा इस तरीके की है और इस व्यक्ति की यदि इस तरीके से यदि कार्य कर, किया जाए, सूर्य यदि नीच का है तो इस व्यक्ति का जो इस व्यक्ति का जो अपना एक सो, सोच का जो दायरा है वो कई बार इस व्यक्ति को खुद ब खुद आत्मविश्वास का कमजोर कर लेता है। सूर्य नीच का मुख्यतः आत्मविश्वास कम कर लेना और आंखें कमजोर कर लेना और शरीर का एक जो एनर्जी बल है, एनर्जी कम कर लेना, क्योंकि प्राण का समय मुख्य। इसी तरीके चंद्रमा, चंद्रमा मन को ऑपरेट करता है, बुद्धि को ऑपरेट करता है। यदि चंद्रमा अस्त हो गया, नीच का हो गया, या चंद्रमा राहु के द्वारा ग्राही हो गया, ग्रहण योग बन गया, तो चंद्रमा मन को ऑपरेट कर रहा है, हमारे मन को चलाता, हमारे जीवन के एक मुख्य पहलू को चलाता, हमारी सोच को चलाने लग जाता मन। यदि मन व्यथित हो गया तो अनेक प्रकार की विचार में भ्रांतियां पैदा होने लग जाती हैं, क्योंकि वो भ्रांतियां वो चंद्रमा में पैदा हो रही हैं और वो चंद्रमा तुम्हारे मन को ऑपरेट कर रहा है, क्योंकि तुम सोच रहे हो कि मैं सोच रहा हूँ, लेकिन रियल में सोचने वाला ग्रह होता है, तुम नहीं होता है।
जी, बिल्कुल। हम्म।
वैसे ही आपके शरीर में यदि मंगल मंगल नीच का हो गया, अस्त हो गया, या मंगल में कुछ विकार ग्रह बैठ गए, तो वो आपके शरीर में खून संबंधी विकार देने लग जाता है, डाइजेशन होना बंद हो जाता है, शरीर लाल पड़ने लग जाता है, रक्तचाप बढ़ने लग जाता है।
हम्म। जी, जी। हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, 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 हम्म।
यदि बुध खराब हो गया, बुध आपकी बॉडी को ऑपरेट करता है, तो बुध संबंधी एलर्जी हो गई, खुजली हो गई, या शरीर संबंधी कोई रोग होने लग जाए, तो इस तरीके से हर ग्रह का पर्टिकुलर एक अपना सब्जेक्ट है कि वो भाई आंखों की रोशनी कमजोर होने लग गई तो वो सूर्य सूर्य के कारण, बॉडी में यदि एलर्जी होने लग गई तो बुध खराब हो गया।
हम्म। जी, जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म। जी। जी। जी, जी। जी।
और इसके अलावा इतना ही नहीं, उसके बाद कुंडली के लग्न, द्वितीय, तृतीय, इस तरह के तन, धन, सह, सुहृत, ये अलग अलग चीज़ों को ऑपरेट करते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
कौन से घर में कौन सा, भाई यदि किसी घर में चोर राजा बैठ गया तो वो क्या करेगा, चोरी करवाएगा, पूरी जनता की चोरी करवाएगा।
हम्म। बिल्कुल। जी, जी, जी।
यदि किसी घर किसी घर का राजा जो मुखिया, वो एक अच्छा व्यक्ति बैठ रखा जो जीवन को चलाना जानता है तो वो बहुत अच्छा चलाएगा।
जी। जी।
तो जस्ट लाइक दिस कि ये ग्रह भी कुछ ऐसे ही हैं, ये ग्रह भी कुछ ऐसा ही करते हैं, लेकिन ये ग्रह हमारे ब्रेन से पीछे, जिसे तुम कभी-कभी सपनों में तुम्हें आभास होने लग जाता है, यार मेरे साथ ऐसा तो नहीं होगी हो जाएगा, या मेरे साथ ऐसा, कई बार ऐसा लगता है तुम्हें कि जी मैंने कोई दृश्य देख रखा था, यार ये दृश्य शायद मैंने पहले देख रखा, तो ये कौन करवा रहा, ये आपसे वो ग्रह करवा रहा है, क्योंकि वो ग्रह उस घटना को पहले घट चुका है और वो तुम्हें बाद में एक स्मृति, उसे बोलते हैं श्रुति, कुछ हमें कानों में जो हमें सुनाई देता, कई बार कोई सामने वाला कुछ बोलता नहीं लेकिन हमें सुनाई देने लग जाता है और एक विचार हमारे मन में कौन पड़ता, शायद इसने ये बोल दिया है।
जी। जी। हम्म, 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 हम्म। हाँ, हाँ। हम्म। बिल्कुल। जी। बिल्कुल। जी। हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो इस तरीके से श्रुति स्मृति है, लेकिन ये कुछ और बातें हैं, लेकिन मैं इसे बड़ी आ, आ, सामाजिक मतलब कि पृथ्वी के स्तर पे कह रहा हूँ, लेकिन ये एक ब्रह्मांडीय स्तर की बातें हैं और ये हमारी वेद वेदांत की बातें हैं।
बिल्कुल। जी, जी।
तो कहने का तात्पर्य है कि ये बड़ा गहरा साइंस है और इसमें सारी चीज़ें हैं और आप अपने ग्रहों के माध्यम से अपने ग्रहों के उपाय करवा के और अपने पूरे पूरे जीवन को बदल सकते हैं।
हम्म। बिल्कुल।
और हमने इस संस्था को इस तरीके से डिज़ाइन किया है कि तुम यहाँ ध्यान ध्यान के लिए कर सकते हो। हमारे समागम है जिसमें हम शक्तिपात, एक हमारा मुख्य पहलू शक्तिपात है जिसमें हम शक्तिपात करते हैं।
जी, जी।
ये एक एनर्जी की वर्षा है कि जैसे आपने बोला किसी गुरु के पास गए, आपने उनके पाँव छुए और उन्होंने बोला ठीक है बेटा जीते रहो, आज चलो तुम सौभाग्यवती भव।
जी, जी। हम्म, हम्म, हम्म। हम्म, हम्म।
तो उन्होंने क्या कहा, एक तरीके से उन्होंने आपके ब्रेन को ऑपरेट कर दिया और आपको एक अब एक शक्तिपात कर दिया, एक एनर्जी दे दिया।
हम्म, हम्म, हम्म। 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 हम्म, हम्म।
आपने बोला अरे आज तो पिताजी ने बड़े तरीके से मुझे आशीर्वाद दिया, अब तो मैं कुछ भी कर सकती हूँ या कुछ भी कर सकता हूँ, राइट।
बिल्कुल। हम्म, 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 जी।
तो वहाँ से आपको क्या मिला? शक्तिपात मिला, एक एनर्जी मिली जो दिखाई नहीं दे रही लेकिन है वो, क्योंकि वो आपके ऑरा, आपका जो मैंने पहले आपके एक कार्यक्रम में बताया था कि ये शरीर गुलाब की पंखुड़ियों की तरह अलग-अलग परतों से बना हुआ है, तो ये ऑरा मंडल, ये आशीर्वाद ऐसे बनता।
बिल्कुल, जी। हम्म, हम्म, हम्म। जी, जी। जी, जी।
तो हमारा जो शक्तिपात का जो आ, तरीका है वो इसी पे आधारित है कि किस तरीके से कोई विक्षिप्त व्यक्ति है आ जाए तो उसे या तीन या चार शिविर में उसकी विक्षिप्ति दूर हो जाएगी।
हम्म। हम्म। बिल्कुल।
जी।
बिल्कुल। तो देखिए दर्शकों, कितनी अच्छी बातें और कितनी गहराई की बातें आप लोगों को यहाँ पे आचार्य जी बता रहे हैं। तो अगर आप लोग हमारे संस्थान से जुड़ के कोई भी प्रशिक्षण लेना चाहते हैं, चाहे वो ज्योतिषी हो, ध्यान हो, कर्मकांड हो, तंत्र मंत्र हो या फिर समागम का यहाँ पे जिक्र आचार्य जी ने किया है जिसमें शक्तिपात कराया जाता है, अगर आप लोग उसमें सम्मिलित होना चाहते हैं तो सिर्फ आप लोगों को रजिस्ट्रेशन कराना है, प्रशिक्षण हमारी संस्थान से लेना है। अगर आप आचार्य जी से ही पर्सनली मुलाकात करना चाहते हैं तो पर्सनली अपॉइंटमेंट आप लोगों को दर्शकों फिक्स करानी है। फोन उठाइए, नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके सामने लगातार दिखाए जा रहे हैं। संस्थान में कॉल कीजिए दर्शकों, संस्थान में कॉल करेंगे तो आप लोगों को प्रॉपर टाइम दिया जाएगा। यहाँ पे समय का अभाव होता है, समस्त बातें आप लोगों की आचार्य जी से नहीं हो पाती हैं। बहुत सारे आप लोगों के मन में प्रश्न होते हैं, उनका उत्तर आप लोगों को नहीं मिल पाता है। बहुत सारे कॉलर्स होते हैं जो इच्छुक होते हैं कि सीधा कार्यक्रम में उनके आचार्य जी से बात हो जाए, लेकिन दर्शकों आप सभी से मैं कहना चाहूंगी, आप संस्थान में कॉल कीजिए, अच्छे से आराम से डिटेल में आप लोगों की बात होगी, आपको एक-एक बात इस प्रकार से बताई जाएगी कि फिर जो उपाय आप लोग करेंगे उनका चमत्कार खुद आप लोगों के सामने होगा। देखिए, हर एक समस्या का समाधान हो सकता है एक सटीक मार्गदर्शन प्राप्त करके, क्योंकि हमारा तो यही उद्देश्य है, हमारा तो यही लक्ष्य है कि आप जब हमारे संस्थान से जुड़े या फिर आप लोग जब आचार्य जी का परामर्श प्राप्त करें तो आपके जीवन से सभी दुख धीरे-धीरे करके दूर हो जाए। दर्शकों देखिए, चमत्कार तो निश्चित आपके जीवन में होगा, लेकिन उपाय आपको उसी प्रकार से अपनाने होंगे जिस प्रकार से आपको संस्थान के माध्यम से बताए जाते हैं, जिस प्रकार से आपको आचार्य जी यहाँ पे बताते हैं। लेकिन हम लोग यही चाहते हैं कि सबसे पहले आपको ज्ञान हो, ज्ञान होगा तो एक-एक बात की गहराई आप लोग समझ पाएंगे। देखिए, ज्योतिष की कितनी अच्छी गणना यहाँ पे आचार्य जी ने अभी आपको बताई है। तो ये बात आप लोग समझ लीजिए कि जन्म पत्रिका आपके जीवन का पूर्ण दर्पण होती है, खुला दर्पण होती है। एक-एक बात आप लोग अपनी जन्म पत्रिका के माध्यम से जान सकते हैं, ग्रहों की चाल समझ सकते हैं, ग्रहों को किस प्रकार से बलवान कर सकते हैं। ये सभी बातें कैसे जान पाएंगे? हमसे जुड़ के, हमारे संस्थान से जुड़ के। दर्शकों फोन उठाइए, इन नंबर्स पे कॉल कीजिए जो आपके सामने आपकी tv स्क्रीन पर लगातार दिखाए जा रहे हैं। समागम में सम्मिलित होना चाहते हैं, समागम के बारे में अत्यधिक जानकारी प्राप्त करना चाहते हैं तो इन नंबर्स पे आप संपर्क साध के हर एक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। फिलहाल वक्त इशारा कर रहा है अब कार्यक्रम को यहाँ पे विराम देने का। आचार्य जी, आपने अपना कीमती समय में दिया, धन्यवाद। नमस्कार दर्शकों।
ज्योतिष चक्षु मार्गदर्शिका मंगवाने पर आपको अपने जीवन से जुड़े किन्हीं तीन प्रश्नों का हमारी ज्योतिष रिसर्च टीम के द्वारा सटीक समाधान एवं उपाय बताए जाएंगे। इस सेवा का शुल्क मात्र इकतीस सौ रुपये है। साथ ही आप हमारी संस्था से वास्तु ज्योतिष, कर्मकांड एवं तंत्र मंत्र से जुड़ी हर समस्या का समाधान प्राप्त कर सकते हैं। संपर्क करें nine seven one seven four three zero five three zero, seven double six nine zero two zero nine four one. ग्रह तेल।